क्या यह प्रमाण नहीं है कि वैदिक काल से ही बहुत देवी देवताओं की पूजा होती थी?
नहीं, मृत्यु के देव यम आए हैं अपने वाहन पे, भैंसे पे। आत्माओं का स्वामी परम ब्रह्म है, उसने तुमको बुलाया, अभी तुम्हारी मृत्यु का समय नहीं।
हम्म, अभी भी आपकी ईश्वर से मुलाकात होती है?
एक दफा यमराज मुझे ले गए, बार बार मुझे मुलाकात करने की कोई जरूरत नहीं है।
जी।
<laughs>
आप किस पूजा पद्धति को ज्यादा बेहतर या सर्वश्रेष्ठ मानते हैं, निराकार या साकार?
निराकार ब्रह्म जो ज्योति स्वरूप है, एक तू सच्चा तेरा नाम सच्चा, सब में तेरा नूर समाया।
तो मतलब स्वरूप है, तो फिर तो आकार भी हो गया।
ज्योति स्वरूप है, आकार मान लीजिए उसको, घोड़ों के रथ पे एक आदमी बैठा है तो ये सूरज है, है ऐसा थोड़ी, वो तो सूरज आग का गोला है।
जी।
देवता पत्थर में नहीं होता, हालांकि कण कण में ईश्वर है, लेकिन वो ऐसे थोड़ी चल सकता है जैसे मनुष्य चलते हैं।
जी। जी।
वो जड़ चेतन है उसमें। ज्यादातर अपना पिछला जन्म उन लोगों को याद रहा जो एक्सीडेंटल डेथ जिनकी हुई, जिनका मर्डर कर दिया गया।
हम्म। ऐसे लोगों को तो ये माना जाता है कि जन्म नहीं मिलता, ये प्रेत बनते हैं।
नहीं नहीं, सब नहीं बनते।
भूत प्रेत होते हैं।
बस इस बात को क्या कहूँ,
कई बार हम बहुत सी ऐसी चीज़ों को देखते हैं जो हमारे नज़र के सामने से गुजरती है और हम हर बार सोचते हैं कि ये किन लोगों ने शुरू किया होगा, ये मुहिम कैसे बन गया। जैसे जब मैं छोटा था और सफ़र करता था तो अक्सर सरकारी बसों पे और दीवालों पे ये लिखा हुआ दिखता था कि एक तू सच्चा तेरा नाम सच्चा। मैं सोचता था कि ये मंत्र किसका है। फिर जब पता करना शुरू किया तो पता चला कि एक बाबा फुलसन्दे वालों हैं, उनका ये मंत्र है जिसके लाखों अनुयायी हैं और पश्चिमी उत्तर प्रदेश में उनके पास जाते हैं। बाबा जी पूरे हिंदुस्तान में घूम घूम के प्रचार प्रसार करते हैं। आज हम उन्हीं के साथ हैं और हम जानेंगे कि आखिर ये संत समाज किस तरह से काम करता है और ये जो मंत्र है इसके पीछे क्या उद्देश्य था और ये जो संस्था है एक तू सच्चा तेरा नाम सच्चा, ये किस तरह से हिंदुस्तान में काम करती है। बहुत बहुत धन्यवाद महाराज जी ये वक्त देने के लिए। मैं जब छोटा था और सफ़र करता था तो अक्सर दीवारों पे ये स्लोगन कहिए या मंत्र कहिए मुझे दिखता था।
मंत्र है, parbraham परमेश्वर का मंत्र है ये।
मंत्र है, थोड़ा सा इसके पीछे की कहानी बताएं मुझे।
हाँ, इसका रहस्य ये है कि जब हमारी अवस्था 19 वर्ष थी और I was a student, तो मृत्यु के देवता भगवान यम मुझको शरीर से निकाल के आत्मा को परलोक में ले गए और उन्होंने दिखाया ये स्वर्ग है, ये नरक है, ये देवलोक है, ये फरिश्ते हैं उड़ने वाले, और ये पैगंबर हैं।
जी। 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 हम्म।
पैगंबरों से भी मुझे मिलवाया। जैसे पैगंबर आदम अलैहिस्सलाम हैं और यूसुफ अलैहिस्सलाम हैं और आपके मूसा मूसा अलैहिस्सलाम हैं।
हम्म।
मूसा वो पैगंबर थे जिन्होंने परमात्मा से बातचीत की।
हम्म।
जी, तो <clears throat> उसके बाद और ऊपर और ऊपर वो हमें ले गए। महादेव शिव से हमें मिलवाया, नारायण विष्णु से मिलवाया, ब्रह्मा जी जो वेदों के गायक हैं एक तरह से, गायन करते रहते हैं, देवी सरस्वती वीणा बजाती हैं, उन सबको मैंने अपनी आंखों से देखा।
आंखों से देखा मतलब इस शारीरिक आंख से नहीं बल्कि आत्मा की आंख से।
बिल्कुल आत्मा की आंखें ही वहां जाती है, ये शरीर तो यहीं रहता है जी।
जी।
उससे बहुत ऊपर बहुत आगे वो ले गए कि अब देखो पारब्रह्म परमात्मा क्या है। प्रकाश ही प्रकाश, प्रकाश ही प्रकाश, रोशनी के पर्दे थे। उन्होंने कहा यहाँ से तुम्हें अकेले ही जाना है, अभी मेरे लिए अनुमति नहीं है, तुमको बुलाया गया है तो तुमको आगे जाना, मैं यहाँ तुम्हारा इंतजार करता हूँ।
हम्म।
तो हम आगे गए, धुंध रोशनी प्रकाश के पर्दे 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 पर्दे, आगे हमने देखा जैसे रोशनी के पर्दे के पीछे रोशनी का कोई पुरुष बैठा है।
ओके।
आवाज आई, मैं ही ईश्वर हूं, मैंने ही तुमको बुलाया है, मैंने ही सारी सृष्टि को रचा है।
हम्म। हम्म। हम्म।
तुमने देखा है पैगंबरों को, तुमने देखा है देवताओं को, वो किसकी आराधना में लगे हुए हैं?
जी।
वो जो एक ही सृजनहार है। और वहां पे ये मंत्र गूंजता था, एक तू सच्चा तेरा नाम सच्चा, हे आदि पुरुष परमात्मा तू एक है, तू सच्चा है, तेरा नाम सच्चा है। वेदों में भी इसका वर्णन आता है। बहुत से कहते हैं ये कहाँ लिखा है, है? वेद में है एको देवः, वो ईश्वर एक है, तत् सत वो ही सत्य है, यस्य नाम महद्यश, उस परमात्मा का नाम महिमावंत है, सत्य है। तो ये वहां से हमें प्राप्त हुआ। और ईश्वर ने कहा यही मंत्र तुम लोगों को बताना और कहना ईश्वर के बराबर ना कोई देवता है, ना कोई ऋषि मुनि है, ना कोई पैगंबर है, वे सब मनुष्य ईश्वर की आराधना करें।
अच्छा, ये जब 19 साल की उम्र में ऐसा हुआ था तो मुझे लगता है कि ये कितने देर की प्रोसेस रहा होगा, प्रक्रिया कितने देर की रही होगी?
पूरी रात,
अच्छा, मतलब आप रात में
रात के लगभग साढ़े आठ नौ बजे मैंने देखा कि आकाश से मृत्यु के देव यम आए हैं अपने वाहन पे, और मैं तो ऊपर छत पे लेटा हुआ था।
जी। जी। जी।
उन्होंने ऐसे हाथ किया और मेरे शरीर को, मतलब अंदर जो इसके आत्मा है, सूक्ष्म शरीर, उसको बाहर निकाला, ऐसे वो खड़ा हो गया।
सूक्ष्म शरीर। मैंने उनको देखा और प्रणाम किया। उन्होंने कहा आओ मेरे पास बैठो भैंसे पे, और जो आत्माओं का स्वामी परम ब्रह्म है उसने तुमको बुलाया, अभी तुम्हारी मृत्यु का समय नहीं, उसकी आज्ञा से मैं लेने आया हूं कि मैं जिससे तुमको ये दिखा दूं कि स्वर्ग में क्या है, नरक में क्या है, फरिश्ते कहाँ हैं, पैगंबर कहाँ हैं, सप्तऋषि कहाँ हैं, देवता कहाँ हैं।
हम्म। तो ये बात किसी और को नहीं पता चली? अगर दिन की बात होती तो आदमी तो मृत्यु मान लेता कि जान है नहीं, आत्मा है नहीं, तो शरीर तो मृत पड़ा हुआ है।
हाँ। हाँ हाँ, उस समय मैं तो अकेला ही था वहाँ पे ऊपर छत पे।
अच्छा, आप अपने हर प्रोग्राम की शुरुआत वेद से करते हैं, उसके मंत्रों से करते हैं।
जी जी हाँ जी।
तो ये वेदों में रुचि क्या उसके बाद से डेवलप हुई या शुरू से थी?
जब मैं कक्षा छः में था और मेरे जो ग्रैंडफादर थे, मेरे दादाजी, वो वेद का स्वाध्याय किया करते थे और वेद मंत्र वो बोलते रहते थे।
जी।
तो उनको देख देख के मुझे वेदों में रुचि हुई और वेद मंत्र मैंने पढ़े भी। और उसके बाद बहुत बाद में हम लोग जगन्नाथपुरी गए, तो वहाँ पे आप सत्य माने जो मैं कह रहा हूँ, हालांकि ये झूठ का युग है, कलयुग है, सत्य पे भी कोई विश्वास नहीं करता, लेकिन ईश्वर सब जगह मौजूद है।
अच्छा। जी।
आज हम यहाँ बैठे हैं, शरीर है, कल को ये शरीर छूटेगा और फिर आत्मा उसी के पास जाएगी। तो जब हम लोग जगन्नाथपुरी में थे, वहाँ जो भगवान नील माधव हैं, विष्णु, विष्णु वो मेरे कक्ष में आए। मैं अकेला ही था वहाँ भी, अकेला ही मैं लेटा हुआ था, दरवाज़ा बंद था, वो बंद दरवाजे से अंदर आ गए और मेरे पास आके बैठ गए।
हम्म। हम्म। हम्म।
उस समय मेरा शरीर हिलना डुलना बंद हो गया। मैंने सोचा कि इनको प्रणाम करूं, चरण स्पर्श करूं, कुछ नहीं कर पाया, ऐसा पत्थर जैसा हो गया।
हम्म।
उन्होंने कहा मुस्कुराते हुए, तुम जो हो कभी कहीं से वेद गाते हो, कभी कहीं से गाते हो, कभी कहीं से मंत्र गाते हो, ऐसा करो चारों वेदों को प्रारंभ से अंत तक
हम्म।
शुरू करो और सामगान शुरू से आखिर तक एक भी मंत्र चारों वेदों में छूटना नहीं चाहिए, ऐसे तुम इसको गाओ।
ओके।
मैंने कहा मैं तो एकदम से साधारण व्यक्ति हूँ और मैं किसी गुरुकुल में भी नहीं पढ़ा हूँ, तो मेरे लिए तो ये बहुत मुश्किल काम है। बोले नहीं, कुछ मुश्किल नहीं है, हम हैं ना, हम साथ में हैं, हम कराएंगे, तुम्हारी मदद हम करेंगे, इस तरह से इसको शुरू करो।
हम्म। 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 हम्म।
तो वहाँ से फिर मैंने विधिवत चारों वेदों को गाना प्रारंभ किया और ईश्वर की कृपा से उनको मैंने गाया।
हम्म।
एक भी मंत्र उसमें छूटा नहीं, चारों वेदों में।
अब भी आपको याद हैं चीजें?
हाँ बिल्कुल याद है,
परिवार कब छोड़ा था आपने?
छोड़ा कभी भी नहीं, परिवार में ही रहते हैं।
आज भी परिवार के साथ?
मेरे फादर हैं, बिल्कुल भाई हैं।
जी।
और क्योंकि वेद इस चीज़ को मना करता है कि तुम भाग के गुफाओं में मत जाओ, पलायन मत करो, समाज में रह के समाज की सेवा करो।
जी। जी। अच्छा, आप अ, मतलब साकार या निराकार किस रूप में ईश्वर को मानते हैं?
ईश्वर तो निराकार ही है, निराकार है।
जी।
मंदिरों में जो कहते हैं ये भगवान की पूजा हो रही है, इनकी हो रही, वो असल में हमारे महापुरुष हैं, महादेव हैं। महादेव हिमालय के राजा थे, कैलाश के।
जी।
उनका विवाह हरिद्वार में, पहला विवाह कनखल में प्रजापति दक्ष की पुत्री से हुआ।
जी।
जी। दूसरा विवाह हुआ हिमाचल की पुत्री से, पार्वती से, जो कि उत्तराखंड में पड़ता है।
जी।
कोटागढ़ एक जगह है त्रिजुगी नारायण के पास, वहाँ की वो उनका मैका था पार्वती जी का।
त्रिजुगी नारायण, जी। जी। ठीक है।
तो फिर पुत्र भी हुए उनके, दो पुत्र हुए, एक गणपति एक कार्तिक स्वामी।
जी।
और उसी परिवार में रह के उन्होंने धर्म का प्रचार भी किया। आप देखिए ना, महादेव हमारे सनातन धर्म में सबसे महान देवता माने जाते हैं।
जी।
कृष्ण महाराज थे, कृष्ण महाराज हालांकि सन्यासियों जैसे पीले वस्त्र पहनते थे, लेकिन उन्होंने परिवार में रह के ही ईश्वर आराधना की और ईश्वर के मार्ग का प्रचार प्रसार किया।
मतलब आप ये कह रहे हैं कि जो एक मूल तत्व तो हमारा ईश्वर है वो निराकार है, यानी आप जैसा बता रहे थे कि वो प्रकाश के रूप में है।
हम्म, बिल्कुल बिल्कुल।
लेकिन ये बाकी जैसे देखा जाए तो कोई श्री कृष्ण की पूजा लड्डू गोपाल की करता है, कोई कोई देवी माँ की करता है, कोई भी देवताओं की करता है, कोई पीर लोगों के पास जाता है, तो ये बहुत कंफ्यूजिंग नहीं है?
हाँ हाँ, ये ये कंफ्यूजिंग नहीं है, ये हमारे महापुरुष हैं, महापुरुष हैं, उनका आशीर्वाद लेने जाते होंगे वहाँ, हम तो यही समझते हैं।
क्या है ये?
हैं? दो तरह की मूर्त हैं संसार में, एक तो वो जो इंसान ने अपने हाथों से बनाई है, सीमेंट की, मट्टी की, सोने चांदी की, लकड़ी की वगैरह वगैरह।
ठीक है। जी।
और दूसरा प्रकार है मूर्तियों का, जैसे मनुष्य हैं, पशु पक्षी हैं।
जी। जी।
मूल रूप से हमें इन लोगों की सेवा करनी चाहिए, मनुष्यों की और पशु पक्षियों की, वृक्षों की, सबकी हमें देखभाल देखभाल करने वाला तो परमात्मा है, लेकिन हमें उससे जुड़ना चाहिए।
जैसे अ, हमारे यहाँ सनातन धर्म में देवी देवता होते हैं, बाकी भी धर्म हैं, पीर हैं। आप कह रहे थे जब आप ऊपर गए तो अलग अलग लोगों के भी हुए, तो क्या ऐसा ईश्वर के पास भी विधान है क्या कि उसके पास भी ये संप्रदाय जाति तो बाद में बनी ना, तो ईश्वर के पास ऐसी चीजें कैसे?
हाँ हाँ, देखिए उसका तो पूरा प्रोजेक्ट है ये ब्रह्मांड।
जी।
अगर उसके पास देवी देवता पैगंबर फरिश्ते ना हो तो वो तो अकेला बैठा रहेगा, है?
हम्म। जी।
ये तो उसकी सृष्टि है, उसकी रचना है, और वे सब उसी की आराधना करते हैं अपने अपनी जुबान में। हमारे ऋषि मुनि वेद मंत्रों से करते हैं और पैगंबर जो है अपनी भाषा में करते हैं। हम लोग पीछे इजिप्ट गए थे, मूसा जो पैगंबर हुए हैं उनके पहाड़ पे हम लोग गए थे जहाँ उनको ईश्वर का दर्शन हुआ था और उन्होंने ईश्वर के वचन वहाँ लिखे थे, तौरेत जो धार्मिक पुस्तक है उनकी।
जी।
तो हमने उनकी एक प्रार्थना भी याद की थी और अब भी मुझे याद है पैगंबर मूसा अलैहिस्सलाम की वो प्रार्थना दुआ, रब्बिश रहली सदरी वयस्सिरली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू कौली।
हम्म।
इसके अर्थ को आप समझें, हे ईश्वर तू मेरे सीने को खोल दे जिससे तेरी रोशनी मेरे भीतर आ सके, हम्म,
हम्म हम्म हम्म
और तू मेरे काम को आसान कर दे जो काम तूने मुझे दिया है, और मेरी जुबान की गिरहों को, गांठों को खोल दे जिससे जो तेरे विषय में मैं बात लोगों से कहूँ उसको वो समझ लें और मान लें। तो ये उनकी प्रार्थना होगी। ऐसे ही हमारे यहाँ है। हम्म, ओम विश्वानि देव सवितर दुरितानि परासुव यद्भद्रम तन्नासुव। हे प्रभु हमें दुर्गुणों से अलग कर दे, जो बुराइयां हैं जिस कारण से हमारे जीवन में हमें दुख मिलता है उससे हमें अलग कर दे, और जो कल्याण का रास्ता है उस पे तो हमें ले चल।
हम्म। हम्म। तो इन बाकी बाकी धर्मों को देखते कैसे हैं? जब सनातन की बात होती है, यहूदी की बात होती है, बौद्ध की बात होती है या अ, इस्लाम की बात होती है, तो इन धर्मों को आप कैसे देखते हैं?
जहां ईश्वर की बात आती, एक ईश्वर है, है एको देव, वो भी यही मानते हैं एक ईश्वर है, दूसरा नहीं है, उसके बराबर कोई है ही नहीं।
हम्म हम्म हम्म
ला इलाहा है, नहीं है पूजनीय सिवा कोई उस ईश्वर के।
हम्म
उसको वो अपनी भाषा में अल्लाह कहें, खुदा कहें, कुछ भी कहें। सूर्य को आप सन कहते हैं तो वो बदल थोड़ी जाता है, वो तो सूरज ही रहता है, है?
हम्म
रही वहां की परंपराएं।
हम्म।
हमारे यहाँ वेदों में ये लिखा है कि हिंसा ना करें,
जी, मैं आने वाला था इसी पे।
हैं, हिंसा ना करें, और वो लोग हिंसा करते रहते हैं। और हमारे हिंदुस्तान में भी देवी देवताओं की पूजा खासतौर से पहाड़ में करने वाले कितनी बलियां चढ़ाते हैं।
जी।
इन बातों से ईश्वर खुश थोड़ी होता है।
नहीं तो वही तो मैं कह रहा हूँ।
वे अपनी परंपराओं से मतलब बंध जाते हैं एक तरह से ना।
ये परंपराएं कैसे डेवलप हुई, किन लोगों ने डेवलप किया?
बस आ, वो जो समाज थे, कबीले रहे पहले, उसी से ये सब हो गया, जबकि ये गलत है।
वो भी ये कहते हैं ईश्वर एक है, बाकी धर्म भी कहते हैं ईश्वर एक है, उसके बाद भी ईश्वर के नाम पे सबसे ज्यादा मार काट होता है।
हाँ,
मुझे लग रहा है कि आज के डेट में अगर हम देखें तो जो लड़ाइयां पूरे विश्व में चल रही हैं वो धर्म को लेके चल रही हैं।
सबसे ज्यादा सबसे ज्यादा धार्मिक लोग ही लड़ते हैं।
तो
<laughs> उसका कारण क्या है? वो धर्म और संप्रदाय ये दो अलग अलग चीज हैं। धर्म है आ, जिसको हम यम नियम बोलते हैं, वो दस सिद्धांत हैं धर्म के पूरी मानव जाति के लिए, देवताओं के लिए, सबके लिए, जो भी सृष्टि में है उन सब के लिए वो नियम है, उसको धर्म कहते हैं।
जी। ठीक है। जी।
क्या?
जी।
दूसरे को कष्ट मत दो, सबसे पहली चीज।
हम्म हम्म
हम्म लोग मारने को तैयार बैठे हैं, घर में आग लगाने को तैयार बैठे हैं, लगा रहे हैं, हैं उनके धन को, बेटियों को हथिया रहे हैं।
हम्म। हम्म। हम्म
तो पहला तो यही पाप कर्म हो गया।
हम्म। हम्म
दूसरा है यम में सत्य, सत्य का आचरण करें। आज के युग में कौन कौन सच बोल रहे हैं आप भी जानते हैं, हम भी जानते हैं। तो दूसरा पाप ये हो गया।
हम्म।
हम्म ब्रह्मचर्य। तीसरा धर्म है पूरी मानव जाति के लिए है ये, केवल जो वेद पढ़ते हैं उन्हीं के लिए नहीं है।
बिल्कुल। हम्म।
इस पृथ्वी पे और पृथ्वी से अलावा जहां भी जो भी सृष्टि
जी।
सबके लिए नियम संयम रखें और अपनी पत्नी से ही संतुष्ट रहें। वेद में है ये मंत्र हैं। और अपनी निगाह को सही रखें,
जी।
दूसरों से मतलब इन्वॉल्व ना हो। ये सारी चीज, ये धर्म कहलाता है।
अब लेकिन सबसे जबरदस्त बात क्या है ना कि ये सनातन धर्म कहता है, सनातन धर्म की पुस्तकें कहती हैं, पर वहीं आप इस्लाम में चले जाइए, वो बताते हैं कि उनके यहाँ तो जिहाद होता है, उनके कुरान ने जिहाद लिखा हुआ है, तो बहुत अलग है। आप कहते हैं कि आप अभी गए थे, इजिप्ट गए थे, उनके धर्म को भी आपने देखा, आपको सबसे बेहतर कौन सा लगता है?
बेहतर मैं बता रहा हूँ, बेहतर और मतलब नीचा ऊंचा ऐसा कुछ नहीं है।
जी।
धर्म वो है जो हमने अभी बताया ना, जो धार्मिक नियम है।
हम्म।
ईश्वर की आराधना सबसे पहली बात।
हम्म।
फिर हर एक इंसान पे दया, पशु पक्षियों पे दया, ये तो सभी में लिखा हुआ है, सब में लिखा है।
हम्म।
लेकिन कुछ लोगों ने ये भी लिख दिया, हाँ इनको मारो इनको काटो।
वही।
एक किताब के कई पन्ने हैं, किताब में एक ही पन्ना थोड़ी होता है, आप एक पन्ने पे देखें उस पर लिखा है रहम करो रहम करो, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, वो रहम करने वाला, तुम भी रहम करो, पहले ही लिख रहा है शुरू में। और कोई ना माने तो क्या करें?
अभी भी आपकी अभी भी आपकी ईश्वर से मुलाकात होती है?
देखिए, मैं तो आ, ये समझता हूँ ये सारी सृष्टि ईश्वर की है और एक दफ़ा यमराज मुझे ले गए और बार बार मुझे मुलाकात करने की कोई ज़रूरत नहीं है।
जी।
<laughs> एक ही बार में मैं तृप्त हो गया पूरी तरह से।
आप किस पूजा पद्धति को ज़्यादा बेहतर या सर्वश्रेष्ठ मानते हैं, निराकार या साकार?
निराकार, निराकार ब्रह्म जो ज्योति स्वरूप है, एक तू सच्चा तेरा नाम सच्चा, सब में तेरा नूर समाया। ये सनातन सिद्धांत है कि हे परमात्मा तू एक है और तेरा प्रकाश सभी में समाया हुआ है। एको देव सर्वभूतेषु गूढ़ः।
आपके जो अनुयायी हैं कहते हैं कि जब भी हम किसी की पूजा करते हैं, अगर हम निराकार की पूजा करते हैं तो कहते हैं कि किसी को पूजने के लिए एक स्वरूप को याद करना पड़ता है, एक जगह अपने आप को कंसंट्रेट करना पड़ता है अगर हम किसी से मांग रहे हैं। तो जो अनुयायी हैं अपने, वो किसको याद करते हैं, कैसे वो याद करते हैं?
ईश्वर को याद करते हैं वो ध्यान में, मतलब मस्तक में अपने ये सोचते हैं हमारे शरीर में भी वो ही ईश्वर है,
तो वो किस रूप में? ज्योति स्वरूप में?
ज्योति स्वरूप में, कि प्रकाश हमारे मस्तक में हो रहा है ईश्वर का,
स्वरूप में। तो मतलब स्वरूप है,
सो ये ज्योति स्वरूप है।
तो फिर तो आकार भी हो गया।
नहीं, आकार मान लीजिए उसको, सूरज है, सूरज का क्या आकार है?
जी।
अब आप उसकी एक तस्वीर बना देते हैं कि सात घोड़ों के रथ पे एक आदमी बैठा है, तो ये सूरज है, है?
जी।
ऐसा थोड़ी, वो तो सूरज आग का गोला है।
अच्छा, अ, कई बार एक सवाल मैं देखता हूँ, अ, लोग पूछते भी हैं और पढ़ने को भी आता है, और जो अ, धार्मिक लोग हैं कई बार उनकी आस्था बहुत ज़्यादा होती है तो वो डिगने लगती है।
हम्म
वो कहते हैं जब भी कोई मंदिर बनाया जाता है तो उसमें मूर्ति जब स्थापित की जाती है तो प्राण प्रतिष्ठा की जाती है, और जब विधर्मी लोग उसको तोड़ते हैं, फोड़ते हैं, तो वो उनकी वो पावर कहाँ चली जाती है, उनके ऊपर कोई असर क्यों नहीं होता?
हम्म। <laughs> वो असर क्या होगा? वो तो मतलब हमारी एक भावना है, कल्पना है कि इसमें प्राण आ गए, ऐसा कैसे हो सकता है?
जी। तो आप ये मानते हैं कि प्राण प्रतिष्ठा के बाद भी प्राण नहीं आते हैं, मतलब वो उसमें पावर?
वो केवल हमारी भावना होती है। देवता या हमारे महापुरुषों का जो महानता है, उनका जो सम्मान है, वो हमारे हृदय में होता है।
जी।
देवता पत्थर में नहीं होता।
जी।
हालांकि कण कण में ईश्वर है, लेकिन वो ऐसे थोड़ी चल सकता है जैसे मनुष्य चलते हैं।
जी।
वो जड़ चेतन है उसमें।
तो इसलिए हमें उस जो अविवादित है, जिसमें कोई विवाद ही नहीं है, उस ईश्वर की ही आराधना करनी चाहिए।
तो मतलब
और ये सब स्मारक हैं एक तरह से।
जी।
प्रभु राम का अगर मंदिर बनाए तो वो उनका स्मारक है, हैं, जिससे हमें स्मृति में बना रहे कि हाँ हमारे ऐसे महापुरुष हुए। कृष्ण महाराज का मंदिर है तो वो उनका स्मारक है।
ऐसे स्थानों पे एनर्जी तो होती होगी ना?
एनर्जी इसलिए होती है, बहुत से लोग मिलके वहाँ प्रार्थना करते हैं, वो मनुष्यों की एनर्जी वहाँ एक एकीभूत हो जाती, इकट्ठी हो जाती।
जी।
इसलिए वहाँ पे हमें अत्यधिक पॉजिटिव एनर्जी का अनुभव होता है।
तो इसको इस रूप में भी देखा जा सकता है कि अगर एक साथ इतने लोग मिलकर के ईश्वर की याद करते हैं, उसी ईश्वर की याद करते हैं, तो वो ईश्वर अपनी अ अ, उपस्थिति किसी न किसी रूप में दर्ज कराता है, इसको मान सकते हैं हम?
नहीं, उपस्थित तो वो है ही, हमें ही पता ना चले जीवन भर तो हम क्या करें।
अच्छा लोग पूज
उपस्थित तो वो सभी में है, सब जगह है, एवरीवेयर।
जी।
आप उसको कहीं भी बैठ के याद करें, वहीं वो सुनता है।
लोग पूजा-पाठ करते हैं और कहते हैं कि ये धर्म-कर्म करते हैं, शांति बनी रहे, क्लेश ना हो।
हम्म।
लेकिन पूजा-पाठ करने के बाद भी ये क्लेश खत्म नहीं होते।
वो इसलिए खत्म नहीं होते क्योंकि हम उन धार्मिक सिद्धांतों का पालन नहीं करते जो हमने अभी बताया ना, जो यम नियम है,
जी। जी।
जो हमारे जीवन को उच्चता में जो चीजें ले जाती हैं। क्रोध ना करें,
जी।
हमारा सिद्धांत ये कहता है ना धार्मिक लोगों को, लेकिन वो क्रोध करते हैं।
जी।
धार्मिकता ये कहती है आप किसी की निंदा ना करें, लेकिन वो करते हैं तो कलेश होगा।
हुँ।
हम्म?
हुँ।
और दूसरों की कमियों को ना देखें, अपनी जो आत्मा में प्रकाश है उसको बढ़ाएं, ये साधना है। लेकिन वो दूसरों को ही देखते रहते हैं, अपनी साधना को बढ़ाते नहीं, इसलिए वो कलेश और दुख बना रहता है।
मतलब पूजा-पाठ करते हैं, लेकिन जो पूजा-पाठ के ज़रिए मानना चाहिए वो नहीं मानते हैं।
बस वही चीज़ है ना।
अच्छा, आप ये बताएँ कि ये जो अ, म भेदभाव है, जाति-पाति है, क्या ये हमारे सनातन धर्म में शुरू से था और अगर नहीं था, तो इसको कैसे इसमें शामिल किया गया? किन लोगों ने शामिल किया?
ये तो कभी था ही नहीं, जातिवाद है नहीं वेद में।
हुँ।
बहुत से कहते हैं कि स्त्रियों को यज्ञोपवीत नहीं पहनना चाहिए, उनको यज्ञ नहीं करना चाहिए, और जो जिस वर्ण को हम शूद्र कहते हैं, और शूद्र बहुत खराब शब्द माना जाता है, हमें अच्छा नहीं लगता कहने में, सुनने में, वो असल में श्रमिक हैं, हमारे श्रमिक हैं।
हुँ। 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 हम्म। जी।
तो श्रमिकों का अपना एक महत्व होता है।
जी।
तो हमारे ऋषियों ने, प्राचीन पुरुषों ने तो सभी को महत्व दिया है। और बहुत से आचार्य आज भी ऐसे हैं, लड़ना शुरू कर देते हैं, बहस करना शुरू कर देते हैं इस बात पे कि नहीं, और इनको तो ये मतलब उचित नहीं है वेद पढ़ना या पढ़ाना।
हम्म। हम्म। हम्म।
उसके लिए मैं आपको दिखाता हूँ प्रमाण सहित। ऋग्वेद में आ, बहुत से मंत्र हैं, कई सारे मंत्र हैं, उनमें से एक है ये ऋग्वेद के सातवें मंडल में 69 सूक्त में दूसरा मंत्र है।
जी। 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 जी।
इसके ऋषि हैं वशिष्ठ।
जी।
वो बोलते हैं ओम स प्रथानो, ओम स प्रथानो पंचभूमा त्रिबंधुरो मनसा यातु युक्तः विशो येन गच्छथो देवयंतीह कुत्र चिद्यामम अश्विना दधाना।
जी।
यानी प्रजा राजा के लिए रथ के समान होती है और रथ का एक भी अंग अगर खराब हो गया तो वो रथ चलेगा नहीं।
हम्म।
हम्म?
जी, बात तो सही है।
हाँ, इसलिए राजा को चाहिए कि अपनी पांचों प्रजाओं को, हम तो चार वर्ण को जान रहे हैं, ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य, श्रमिक, जिनको शूद्र बोल रहे हैं।
जी।
मैं तो कभी इस शब्द को बोलता नहीं, लेकिन क्योंकि बोलने के बगैर इसकी पहचान नहीं होगी दूसरे लोगों को, हम इसको श्रमिक और शिल्पकार बोलते हैं।
जी। ओके।
और पांचवा है निषाद, जो वनों में रहने वाले हमारे राज्य के अंग हैं, प्रजाएं हैं।
हम्म। जी। जी।
तो इस मंत्र में ऋषि ये कह रहे हैं, वशिष्ठ मुनि जो कि अयोध्या के राजगुरु हैं, राजा को चाहिए कि पांचों प्रजाओं को वेद में निष्णात करे, उनको वेद की शिक्षा देनी चाहिए।
हम्म।
तो बताइए, इतनी पुरानी बात त्रेता युग की है और आज ये वेद में प्रमाणित है और हमारे लोग इस पे लड़ रहे हैं, नहीं साहब स्त्रियां नहीं गायत्री नहीं बोल सकती और ये तो श्रमिक हैं, ये तो शूद्र हैं। ये कहना बड़ा लज्जाजनक है।
ये बात आई कहाँ से? अगर वेदों में ऐसा लिखा हुआ है जैसा आप बता रहे हैं, तो ये बीच
है नहीं, ये तो प्रमाण है ना। मैं इसीलिए आपके सामने ये मंत्र लाया हूँ कि जिससे आप देख सकें।
तो ये बीच में किन लोगों ने, क्या मैं मानूं कि जो धर्म के ठेकेदार थे उन्होंने इस तरह की हवा चलाई?
अब ठेकेदार भी किसको कहें, सब हमारे भाई हैं वो भी। <laughs> देखिए, कुछ ऐसे लोग हैं जिन्होंने धार्मिक नियमों को फॉलो नहीं किया है, तो उन्होंने उसके विरुद्ध अपना एक झंडा खड़ा कर दिया।
हाँ। जी।
अच्छे खासे दूध में आप नींबू निचोड़ दो, वो अपने आप फट जाएगा। ये पॉलिटिकल लोग थे जिन्होंने ऐसा किया और हमारे देश को, हमारे समाज को, ख़ास तौर से सनातन धर्म को बहुत नुकसान पहुंचाया। और संसार में जितने लोग, मैं बता दूं, ये सब सनातनी ही हैं, सब ब्रह्मपुत्र हैं, ईश्वर के पुत्र हैं, और कोई भी किसी में भेद नहीं है।
तो ये
मैंने खुद, मुझको भगवान यम ने दिखाया है कि देख लो, एक ही धारा बह रही है।
ये ये लड़ाई इसी बात की है कि लोग कहते हैं कि हम,
अज्ञान की लड़ाई, अज्ञान की और स्वार्थ की।
और एक मजेदार बात ये भी है कि सनातन के पास तो उसके होने का प्रमाण है अनंत काल से, बाकी धर्म बाद में शुरू हुए इसका भी प्रमाण है।
हाँ,
तो ये तो ऐसे ही मान लिया जाएगा ना कि बाकी धर्म इसी से निकले होंगे जब सनातन अनंत।
वो सब इसी से हैं, सब इसी से हैं। कुरान में जगह जगह वेदों का जिक्र मिलता है।
एक क्वेश्चन इसी से रिलेटेड मेरे पास आया है कि वेद में इंद्र, अग्नि, वरुण व बृहस्पति, विष्णु, रुद्र देवों की पूजा है, उनके सुख भी हैं, सरस्वती लक्ष्मी के भी सूक्त हैं। क्या यह प्रमाण नहीं है कि वैदिक काल से ही बहुत देवी देवताओं की पूजा होती थी?
नहीं, नहीं, कारण यह है, सूरज आप देख रहे हैं, एक ही उदाहरण सामने है। आप अपने बेटे का नाम सूरज रख दीजिए, तो क्या वो आपका बेटा और ये आसमान में चमकने वाला सूरज एक जैसे हो जाएंगे?
नहीं।
नहीं होंगे ना। ऐसे ही वेदों में इंद्रम मित्रम वरुणम यम मातरिश्वान है, शन्नो मित्र शन वरुण शन्नो भवतर्यम शन इंद्रो बृहस्पति, ये सारे शब्द ईश्वर के लिए प्रयोग किए गए। उस ईश्वर के अलग अलग गुणों का वर्णन है, तो उन्हीं पे ऋषि मुनियों ने अपने लड़कों के नाम रख दिए।
हम्म।
बस बस ये आ, या भ्रमित हो गए लोग।
साधना तो उनकी भी रही है ना।
बात साधना की नहीं है, साधना तो सभी की अपने अपने आ, एक रक्षा चला रहा है, थ्री व्हीलर चला रहा है, वो भी बेचारा परमात्मा का नाम लेता है सुबह शाम। बात साधना की नहीं, बात हमारी समझ की है कि हमारी समझ में कहीं फर्क आया है।
अच्छा, ये बड़ा गूढ़ विषय है और बड़ा कंट्रोवर्शियल भी कई बार हो जाता है।
जी
कई बार एक बात देखते हैं दूसरी बात से कटती नजर आती है।
नहीं, कटती कुछ नहीं है, बस एक समझ की बात है। जब तक हमें वो चीज़ समझ नहीं आई है तब तक हमारे लिए मुश्किल है।
ये वेद जो लिखे गए, ये किन लोगों ने लिखे, कैसे लिखे गए?
देखिए, ये भी ऐसा है, जो ईश्वर जिसको हम कहते हैं वो ज्योति पुरुष है, और उसको पुरुष भी नहीं कह सकते, स्त्री भी नहीं कह सकते, प्रकाश पुंज कह सकते हैं।
जी। जी। जी।
तो उससे तरंगें उठनी शुरू हुई और फिर सृष्टि बनी, देवता बने, ऋषि मुनि बने, और उस हिरण्य पुरुष ने, सुनहरे पुरुष ने, प्रकाश पुरुष ने अपनी तरंगें, ज्ञान की तरंगें उनकी तरफ फेंकी।
जी। जी।
उनके हृदय में वो ज्ञान आया और उन्होंने उसे बोलना शुरू किया, लिखना नहीं, लिखना तो बहुत बाद में प्रारंभ हुआ।
हम्म। जी।
तो कुछ ऋषियों ने बोला, उनके पास में जो बैठे थे उन्होंने सुना, उन्होंने याद कर लिया। वेद जो है बोला गया है और सुना गया, श्रुति, इसको श्रुति भी कहते हैं।
हम्म। हम्म।
तो सुन सुन के उन्होंने याद कर लिया। हजारों साल तक तो ये ही परंपरा चली, उसने उससे सुना, उससे उसने सुना और वो याद करके आगे उस ज्ञान को बढ़ाया। बाद में फिर उसको पीपल के पत्ते पे लिखा गया, फिर भोजपत्रों पे लिखा गया, फिर शिलाओं पे लिखा गया, फिर आज कागज पे लिखा उपलब्ध मिलता है।
मतलब जितनी बार लिखा गया उसमें बदलाव होते रहे, ऐसा मान लें।
बदलाव नहीं हुए, मंत्रों में बदलाव नहीं हुए, अनुवाद करने वाले लोगों ने उसमें घुसपैठ कर दी।
हाँ। अपने हिसाब से लिखा और मंत्रों को जानने, हाँ।
जो राजा थे ना, राजा, राजाओं ने करा दी।
और मंत्र को पढ़ने वाले समझने वाले कम है, और जो अनुवाद है उसको पढ़ के वो उस पर चलते हैं।
देखिए, उसमें भी ईश्वर ने एक विधान रखा है। अगर आप सत्य को जानना चाहते हैं, सत्य को जानने की इच्छा रखने वाले भी तो सब नहीं होते ना,
जी। हम्म। नहीं होते, नहीं होते।
हैं? यदि आप जानना चाहते हैं तो उसमें ये एक विद्या है वेद की, आप उस मंत्र को देखते रहें, कई बार पढ़ें और देखते रहें, उसका अर्थ खुद आपके अंदर आ जाएगा।
हम्म। ऐसा है?
ऐसा बिल्कुल है, सेंट परसेंट
अच्छा।
बिल्कुल। जो चीज आपको समझ में नहीं आ रही है, आप प्रभु से प्रार्थना कीजिए, हे प्रभु मुझको समझ नहीं आ रहा, तो उसको देखो, देखते रहिए, आंख बंद कर लीजिए और उसका अर्थ आपके हृदय में आ जाएगा।
हम्म। हम्म। एक जगह लिखा हुआ था, कितना सही है कितना नहीं ये मैं नहीं जानता।
हम्म।
क्या वेदों में मूर्ति पूजा और मांसाहार मान्य है?
नहीं,
मनुस्मृति में ऐसा कहीं लिखा है क्या?
मैंने अभी आपको बताया कि वेद में तो ना तस्य प्रतिमा अस्ति, उस परमात्मा की कोई प्रतिमा नहीं है, तस्वीर नहीं है, मूर्त नहीं है,
हम्म। हम्म।
तो उसका ऐसा शरीर नहीं है जैसा मनुष्यों का या देवताओं का है, वो सब आत्माओं में निवास करता है, तेजस स्वरूप में, ज्योति स्वरूप में।
जी। हम्म। अच्छा, तो क्या ऐसा भी होता है क्या कि ईश्वर कुछ लोगों से प्यार करता है, कुछ लोगों से नफरत करता है? <laughs>
<laughs> ईश्वर की तो सब संतानें हैं।
जी।
जो पुण्य कर्म करते हैं, जाहिर है उनसे वो प्यार करेगा, आपके पांच छह लड़के हैं मान लीजिए, तो एक बहुत अच्छा है, ब्रिलियंट है और आपका बहुत ध्यान रखता है, झूठ नहीं बोलता है, और हर काम ज़्यादातर आपसे पूछ के करता है, तो जाहिर है आपका झुकाव उसकी तरफ होगा।
हम्म। जी। जी जी। हम्म।
कुछ ऐसे हैं, एक शराबी है आपका बेटा और वो उसको हाथ जोड़ लो, पैर पकड़ लो, मानता नहीं, घर का नाश कर दिया, तो उसको क्या करेंगे?
है तो बेटा ही।
है बेटा, उसको सहूलियत पहुंचाएंगे, जेल में बंद हो गया तो छुड़ा भी लेंगे, बीमार हो गया तो दवाई भी दिलवा देंगे, लेकिन उसके दुर्गुणों को कैसे मिटाएंगे? मन में कभी ना कभी तो उसके लिए धिक्कार निकलेगा, है तूने कुल का नाश कर दिया, हमारे बुजुर्गों को कलंक लगा दिया, इससे अच्छा तो तू ना पैदा होता।
हम्म।
बस ये चीज है।
आपके अनुयायी कहते हैं, एक बार मैं आपके आश्रम पे गया था तो उन लोगों ने बताया कि आपको जब आप कैलाश मानसरोवर गए थे तो आपको शिव जी के दर्शन हुए थे, क्या ये सही है?
हम्म। हाँ। हाँ जी, हाँ जी, बिल्कुल सही।
अगर है तो थोड़ा प्रकाश डालें कि कैसे। और मुझे लगता है कई बार आपको रुक रुक के इस तरह के ईश्वर के दर्शन होते रहे हैं ऐसे।
देखिए, ईश्वर अलग चीज है, ये हमारे देवता हैं, ये हमें चेतावनी देने के लिए और बहुत सी बातें बताने के लिए समय समय पर आ सकते हैं।
ओके, ठीक है। ईश्वर का दूत समझ लें इनको।
ईश्वर के मित्र कहिए जी, जो देवगण हैं आ, वो ईश्वर के मित्र हैं।
अच्छा, मित्र कहें। जी।
हम लोग जब मानसरोवर कैलाश गए थे तो <clears throat> जब हमने यात्रा शुरू की,
हम्म। जी।
हम नौ व्यक्ति थे उस ग्रुप में, और हमने कहा देखो इधर की उधर की यहाँ की वहाँ की कोई बात नहीं करना, हाथ में जप करने की माला निकाल लो
हम्म। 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 हम्म।
और ये ध्यान लगाओ कि उधर कैलाश पे जो महादेव बैठे हैं, विराजमान हैं, वो हमसे क्या कहना चाह रहे हैं,
जी। अच्छा।
वो जो हमारी तरफ अपनी ब्रॉडकास्टिंग भेज रहे हैं वो क्या आवाज़ है, उसको सुनने की कोशिश करो।
हम्म। जी।
तो इसी उसमें हम लोग सब पूरा ग्रुप लगा रहा है, कोई जरा सी बात करने को शुरू होता मैं एकदम बंद कर देता। मैंने कहा सावधान, सुमरन करो, परमेश्वर का नाम जपो और ध्यान उधर लगाओ कि वो क्या कहना चाह रहे हैं। तो हम लोग जैसे गए, मानसरोवर पे हम थे, तट पे बिल्कुल, और चाइना वालों का तो ऐसा ही है, वो रोज नए नए नियम बदलते रहते कि आप लोग अंदर नहीं प्रवेश करोगे सरोवर में और पानी गंदा हो जाएगा और ये हो जाएगा।
हम्म। हम्म।
हम की बाल्टी से ले लो पानी और इसमें स्नान कर लो, बाहर बैठ के स्नान कर ले।
हम्म।
जैसे वो कह रहे थे उनसे लड़ना थोड़ी था जी।
हम्म।
अगले दिन वहाँ पे हमें हवन करना था, तो शाम को जैसे सोने का वक्त हुआ तो मुझे दिखाई दिया नंदीश्वर आए, उनके जो शिष्य हैं शिव के, बोले आज तो महादेव और महादेवी बड़े परेशान रहे।
हम्म। हम्म।
मैंने कहा क्यों?
हम्म।
बोले इसलिए कि हमारे मोती जैसे बच्चों को ठीक से स्नान नहीं करने दिया, पूजा नहीं करने दी।
हम्म।
मैंने कहा ऐसा कुछ नहीं है, हमने तो स्नान भी कर लिया और जो हमारी आराधना है पूजा वो भी हमने कर ली।
हम्म।
कि नहीं, वो सुबह को आएंगे आपके पास मिलने।
हम्म।
मैंने कहा ये तो मेरा बड़ा सौभाग्य होगा, मुझे दर्शन हो जाएंगे।
हम्म।
तो हमारी आराधना रात को दो बजे होती है, दो वाली आराधना करके हम लेट गए।
हम्म।
तो उधर से शोर मचना शुरू हुआ।
हम्म।
कैलाश का जो शिखर है, हटो हटो, रास्ता छोड़ो, रास्ता छोड़ो, आगे मत आओ, आ, पीछे हट जाओ, अरे पैर मत छुओ, यानी महादेव आ रहे हैं।
हम्म। ये शोर मचाने वाले कौन से लोग?
ये उनके शिष्य,
हम्म।
उन्होंने देखा ये महादेव कहाँ जा रहे हैं, हम भी चलें साथ में। उन्हीं के शिष्य थे वो। तो कहते अरे अलग हटो, पीछे हटो, आगे जाने दो।
हम्म।
तो वो आए, जिस कक्ष में हम थे ना, मेरे पास आके बैठ गए।
जी।
अब मैं देख रहा हूँ उनको, फिर वही स्थिति, मेरा शरीर ऐसा हो गया ना हिले ना डुले।
हम्म।
तो उन्होंने एक बच्चे की तरह मेरे सिर में हाथ फेरा, पुचकारते हैं जैसे बच्चे को प्यार करते हैं।
हम्म। जी।
बोले गुस्सा मत किया करो।
हम्म। <laughs>
<laughs> मुझे हंसी आई। मैं कहा प्रभु मैं तो गुस्सा करता ही नहीं, मुझे पता है करता है या नहीं करता है, बस गुस्सा मत किया करो।
हम्म।
मैंने कहा अच्छा। इतना उनका संदेश मुझे मिला और फिर वो चले गए।
हाँ, ये बात भी है कि अनुभूति हर किसी ने अलग-अलग तरीके से देखा, समझा और बताया।
अलग अलग ढंग से भी होती है। हाँ हाँ हाँ
punarjanam पे भी आप शोध कर रहे हैं, आप punarjanam को मानते हैं और मैंने सुना है कि मुस्लिमों को भी आपने punarjanam का वो प्रमाण दिया है।
हाँ जी, हाँ जी, बिल्कुल। हाँ, वो उन लोगों से हमने बात की है, उनके घर जा जा के, वहाँ पहुँच पहुँच के हमने उनसे बात की है।
हम्म।
जैसे एक हरियाणा में एक गांव है, अब बुजुर्ग हो गए वो, सत्तर पचहत्तर साल के।
हम्म। हम्म।
तो बोले मैं, मेरा नाम पीछे फ़तेह अली था पिछले जन्म में, और मैं अपने पिता के साथ हज करने मक्का गया था
हम्म। हम्म। हम्म।
और वहाँ पानी के जहाज़ से हम लौट रहे थे और उसमें जहाज़ डूब जाने की वजह से मेरी मृत्यु हो गई थी।
हम्म। अच्छा।
और अब मैंने यहाँ हिंदुओं में जाट परिवार में जन्म लिया है।
हम्म।
तो उन्होंने अपना सारा विवरण बताया। एक मुजफ्फरनगर में है इनाम अली, वो पहले वो भी जाट परिवार में थे और दोनों के गांव भी लगभग पास पास ही हैं, मुश्किल से छः सात किलोमीटर का अंतर होगा। पिछले जन्म में वो जाट थे, उन्हें सारी चीज़ें याद हैं और उनके संस्कार भी वो जाटों वाले ही हैं आज भी।
अच्छा, ये आप इस पे कैसे काम कर रहे हैं, मतलब कैसे फाइंड आउट करते हैं, क्या है सिस्टम, कुछ होगा ना पुनर्जन्म के कॉन्सेप्ट पे?
आ, यही सिस्टम है कि हमें पता चलता है कि वहाँ पे वो व्यक्ति हैं और उनको अपना पिछला जन्म याद है। तो अच्छी तरह से पहले तो हम देखभाल करते हैं, उनसे पूछते हैं कि सही क्या-क्या है, कैसे है, कितना याद है उनको, और फिर उनसे मिलते हैं।
हम्म। तो वो, अ, पिछले जन्म के बारे में और जो बीच में घटनाएं होती हैं, नया जन्म होता है, उसके बीच के बारे में कुछ बताते हैं वो?
कोई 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 बताते हैं।
अच्छा।
हाँ, कि आ, जब मैं मरा तो मुझे दिखाई दिया कि मैं, मेरा शरीर पड़ा है मरा हुआ और मैं इधर खड़ा हूँ और मेरे घर के रो रहे हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
और ये दूसरा विषय है कि कुछ लोग मर गए और परलोक में चले गए, वो केवल यमराज जी के दरबार तक पहुंचते हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
चित्रगुप्त उनका हिसाब देखते हैं कि नहीं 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 गलत है, नीचे भेजो इसको, फिर भेज देते हैं। ऐसी भी बहुत सी सौ के करीब ये घटनाएं हैं और <clears throat> पुनर्जन्म की तो लगभग डेढ़ सौ के करीब होंगी।
आप मिले इन लोगों से?
हाँ, इन लोगों से हम मिले हैं और बहुत गहराई से बात की है और अभी और भी लोग हमारी लिस्ट में हैं जिनसे हमें मिलना है।
तो क्या कोई पुस्तक वगैरह ऐसी निकालने वाले हैं जिससे दूसरे लोगों को पता चले, या क्या मतलब अगर कोई
हमारी देखिए ये मैगजीन है,
जी।
इसमें मुक्ति का रास्ता हर महीने निकलते, तो इसमें पिछले अंकों में हमने कुछ लोगों का विवरण दिया है।
मुक्ति का रास्ता, अच्छा।
जी।
तो अगर कोई
और नेट पे तो पड़े हैं, यूट्यूब पे, यूट्यूब पे ये पड़े हैं, punarjanam ek rahesy
जी। तो अगर, अ, वो कहते हैं कि आदमी मरता है तो फिर उसके कर्मों के हिसाब से नर्क स्वर्ग, तो कैसे तुरंत पुनर्जन्म हो सकता है? उसके कुछ तो कर्म होंगे।
होते हैं, कर्म होते हैं। इसमें सब पे एक सिद्धांत लागू नहीं होता।
हाँ।
हमने ये देखा ज़्यादातर अपना पिछला जन्म उन लोगों को याद रहा जो एक्सीडेंटल डेथ जिनकी हुई, जिनका मर्डर कर दिया,
हम्म। उनको याद रहा, जबकि इसको अकाल मौत मानी, मानी जाती है।
उनको याद रहता है। हाँ, तो वही ना, वही आत्मा को उनको याद रहता है, या डूब के मर गए या जल के मर गए, एक्सीडेंट से मर गए।
तो ऐसे लोगों को तो ये माना जाता है कि जन्म नहीं मिलता, ये प्रेत बनते हैं।
नहीं नहीं, सब नहीं बनते।
भूत प्रेत होते हैं।
बस इस बात को क्या कहूँ, वो प्रेत हम उसको कहते हैं जो आत्मा बिना शरीर के विचरण कर रहे हैं।
अच्छा।
हाँ, ऐसा नहीं कि उनके लंबे लंबे दांत निकल रहे होंगे। और उसमें भी कई तरह की कैटेगरीज हैं उनकी, अच्छी आत्माएं, बुरी आत्माएं,
हम्म।
ईश्वर को याद करने वाली आत्माएं, सब तरह के लोग। एक से हम मिले थे हरियाणा में, वो नवयुवक हैं, अभी आते भी हैं, आश्रम में भी आते हैं।
जी। जी।
तो इधर मुंडकटी एक जगह है, मुंडकटी, तो वहाँ पे उनका एक्सीडेंट हुआ था और वहाँ एक पीपल का पेड़ है बिल्कुल बराबर में।
मुंडकटी। जी। हम्म। हम्म।
तो उन्होंने बताया इस पेड़ पे मेरी आत्मा चौदह बरस तक रही।
उनको ये भी याद है?
बिल्कुल उसी पेड़ के नीचे खड़े होकर उन्होंने हमको बताया, चौदह बरस मैं इस पेड़ पे बिना शरीर के अपनी आत्मा में रहा।
तो जो आत्मा में थे तो वो किसी से संवाद नहीं कर सकते थे, किसी संत महात्मा?
आपस में आपस में जो और लोग थे ना वहाँ, उन्हीं जैसे उन्हीं जैसे उनसे कर सकते थे।
और भी आत्मा है।
अब वो
मतलब इस समय हमारे आसपास भी इस तरह की शक्तियां होंगी।
अवश्य होंगे, लेकिन उससे हमें घबराना नहीं चाहिए और इन चीज़ों पे इसलिए विश्वास नहीं करना चाहिए, नहीं आदमी का दिमाग उसी में लगा रहता है, फिर आप में बहम पैदा हो जाता है, हैं?
हम्म।
आप इधर से निकले, कोहनी दीवार में लगे, हाय किसी भूत ने तो नहीं मार दिया। ये चीज़ बहुत गलत है।
हम्म। अच्छा, ये जो हमारी बातें हो रही हैं ना, इसको बहुत से लोग हाइपोथेटिकल मान सकते हैं।
हम्म, कैसे?
वो ये कहेंगे इसका प्रमाण क्या है, मतलब
प्रमाण है ना, ये जो बात हम कर रहे हैं उसके प्रमाण हैं हमारे पास।
जी।
जिन लोगों से हम मिले हम अब भी उनसे मिलवा सकते हैं, प्रमाण है।
और जो हम ईश्वर की बातें कर रहे हैं, ईश्वरीय आराधना की बातें कर रहे हैं, उनके दर्शन की बातें कर रहे हैं, उनके भी
हाँ हाँ, वो भी प्रमाण है। वो प्रमाण, उसका ये प्रमाण है कि हम जैसे और भी बहुत से लोग हैं जिनको ये सब अनुभूतियां हुई हैं।
जी।
हाँ, एक बात आपने याद दिला दी है, जो हम नौ लोगों का ग्रुप था ना, नौ के नौ आदमियों को वहाँ शिव के, पार्वती के किसी ना किसी रूप में दर्शन हुए।
हम्म। अच्छा।
नौ को, एक भी ऐसा नहीं था जिसको वो अनुभूति ना हुई हो। क्यों? क्योंकि और कोई बात की ही नहीं, निरंतर परम ब्रह्म को जपते रहे।
ये आध्यात्म और कर्मकांड, ये दोनों दो विधा है, दो लाइनें हैं।
आध्यात्म कहते हैं आत्मा का विज्ञान, आत्मा को जानना।
हम्म। हम्म।
उसे हम तब जानेंगे जब हम अंतःकरण में प्रवेश करेंगे, अपने भीतर।
जी।
जी। और कर्मकांड हो गया जो बाहर हम यज्ञ कर रहे हैं, कोई अनुष्ठान कर रहे हैं। बहुत से लोग तंत्र साधना भी करते हैं, वो बड़ी भयानक होती है, उसमें कभी नहीं पड़ना चाहिए किसी को।
अच्छा।
हाँ,
तंत्र साधनाओं में किसकी पूजा होती है?
उसमें निम्नता, निम्न जो वो आत्माएं होती हैं ना, शमशान में विचरने वाली, इधर उधर की, वो आकर्षित होके आ जाती है।
ओके।
हाँ,
मतलब वो निगेटिव एनर्जी एक होती है।
बहुत ज़्यादा, बहुत ज़्यादा। और वो बहुत नुकसान उन लोगों का होता है जो उस काम को करते हैं।
कभी इस तरह की एनर्जियों से मिले हैं आप कभी? जिस
अनुभूति हुई है, अनुभूति हुई है। मैं देहरादून में था और मैं शास्त्रीय संगीत का विद्यार्थी रहा और रुद्रवीणा आज भी हम बजाते हैं।
हाँ, मैं पूछने वाला था आपसे, वो बड़ा एक दुर्लभ यंत्र है रुद्रवीणा, और शिव जी से उसका कुछ संबंध माना जाता है।
हाँ जी जी जी। हाँ, शिव ने ही उसका निर्माण किया है। अ, तो मैं ये बताने जा रहा हूँ कि मैं देहरादून में था, बारिश हो रही थी और मैं तानपुरे पे बैठा कोई राग गा रहा था उस समय।
हम्म।
तो अचानक मुझे झटका लगा, मैंने देखा एक व्यक्ति हैं जो मुझे छू रहे हैं, मेरा हाथ छू रहे हैं।
हम्म। हम्म।
मैंने उनको पहचान भी लिया, वो हमारे गांव के थे और जो बहुत पहले मर चुके थे।
हम्म। अच्छा।
हाँ, मर चुके थे।
हम्म।
तो बोले, बेटा मैं तुम्हारे पास इसलिए आया हूँ जिससे तुम्हें ये अनुभव करा दूं कि आत्माओं का स्पर्श और अनुभव कैसा होता है।
हम्म। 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 हम्म।
तो वो अनुभव उनका हुआ। और जब हमारा ध्यान ईश्वर में और दिव्य आत्माओं में लगा रहता है तो उन्हीं से हमारा संपर्क रहता है। निम्न आत्माएं वो पास में आती ही नहीं है ऐसे व्यक्तियों के ना।
तो ये जो
आती हैं तो दूर खड़ी रहती हैं, बस वो हाथ जोड़े प्रार्थना करती रहती हैं कि परमेश्वर हमें इस बुरी योनि से छुड़ा दे।
ये जो रुद्र वीणा है, शास्त्रीय संगीत जो है, इससे ईश्वर का कुछ लिंक?
हाँ जी, पूरा ईश्वर की आराधना है। आप गायन से कीजिए, वेद मंत्रों से कीजिए, हैं संगीत भगवान शिव बजाते थे इसको, और देवी सरस्वती बजाती हैं, वो सामवेद गाती हैं।
हम्म। जी। अब तो मुझे नहीं लगता कि आप कितने लोगों को जानते हैं जो ये वीणा बजाते हैं आपके अलावा?
आ, बहुत लोग होंगे, जानता तो नहीं हूँ।
जी।
दक्षिण भारत में ज़्यादा है, उत्तर भारत में बहुत कम लोग हैं, क्योंकि इस चक्कर में कोई पड़ता नहीं है।
अच्छा। हम्म, बात तो सही है।
हैं, चक्कर ही समझते हैं कि अरे कहाँ लाइफ खराब करोगे, इससे कौन सा पैसा मिलेगा, कौन सा धन आएगा।
<laughs>
लोगों को धन में आकर्षण है बस। हम्म?
हम्म।
हम मनुष्यों ने मनुष्यों ने रंग बिरंगे अपने घोंसले घरौंदे तो बना लिए, लेकिन उन घरौंदों की दीवारों में हमने धन को छुपाया।
और बस जी। जी।
हम्म? धन को छुपाया। वो जो तीनों लोकों का स्वामी था ईश्वर, उसको नहीं बसाया।
हम्म।
उसको बसाते तो हमारी आत्मा में प्रकाश होता, शांति होती। और तभी कोई कहता तुम्हारे घर में भूत हैं, तुम्हारे घर में प्रेत हैं, और किसी की बात भी सच मान लेते हैं।
हम्म।
कोई भी भगत, कोई भी मौलवी, भूत प्रेतों का काम करने वाले ये नहीं बताते भाई वो जो सर्वव्यापी परमात्मा है तुम्हारे घर में वो है।
क्या वो है नहीं?
उनको पता ही नहीं।
नहीं पता है उनको।
हम्म।
उनको सब जानते हैं कि परमात्मा सब जगह मौजूद है।
हम्म।
हुँ? लेकिन क्योंकि वो उसमें उनकी आस्था डूबी हुई नहीं है, उनका भी वही है कैसे इससे पागल इसको बना के ज्यादा से ज्यादा धन ऐंठ ले।
हम्म। हम्म।
हम्म? निस दिन माया कारणे प्राणी डोले नित, कोटन में को नानका नारायण जय चित्त। करोड़ों में कोई होगा जिसका चित्त परमात्मा में लगा है, नहीं तो सब ये सोचते हैं खाऊं फाड़ूं इसको, कैसे झूठ बोलूं, ऐसे कैसे ठगूं, कहाँ से धन मिले। धन के पीछे पागल है।
बात तो सही है। और कहते हैं कि अ, महिलाएं थोड़ी सी ज्यादा उसकी तरफ आकर्षित होते हैं, लेकिन आपके यहाँ जो भक्त हैं वो महिलाएं और बच्चे भी हैं, जबकि बच्चे अध्यात्म में कम होते हैं। इनके लिए क्या कोई मैसेज है आपके पास, क्या देना चाहेंगे? बहुत से लोग आपको देख भी रहे होंगे।
सभी के लिए है कि अपने को हम पवित्र बनाएं,
जी।
जो सर्वव्यापी परमात्मा है उसकी आराधना करें।
जी।
जीवन का कोई भरोसा नहीं है। जो बच्चे हैं वो भी बचपन में ही मर जाते हैं बहुत से, हैं।
जी।
जो युवक हैं वो युवावस्था में मर जाते हैं, और जो वृद्ध हैं वो तो धीरे धीरे जा ही रहे हैं यमलोक की तरफ को।
हम्म। बात तो सही है।
जी, तो जो सर्वव्यापी है, जो हमें शाश्वत शांति प्रदान करने वाला परमात्मा है, उसकी हम आराधना करें और संसार में पुण्य कर्म करें, दूसरों की सेवा करें, किसी को ठगने का विचार ना करें।
हम्म। एक सवाल है, अभी मुझे याद आया कि ये जो गायत्री उपासना होती है, ये देवी के लिए होती है या सूर्य के लिए होती है, और क्या इसको महिलाएं भी कर सकती हैं?
हम्म। सबके लिए है, वेद मंत्र हर एक व्यक्ति के लिए है।
जी।
देखिए, <clears throat> गायत्री सामवेद तो पूरा गायत्री पे ही निर्भर है, और एक ही गायत्री मंत्र नहीं है, सैकड़ों हजारों मंत्र हैं जिनका गायन होता है।
जी। जी। जी।
तो बच्चे भी करते हैं और महिलाएं भी करती हैं, सभी कर सकते हैं उसको।
क्योंकि कई बार इसको लेके क्या
और सूर्य, ना ये सूर्य का मंत्र है ना देवी का मंत्र है, ये parbraham परमेश्वर का मंत्र है। उसी की इसमें प्रार्थना है, ओम भूर्भुवः स्वः।
जी।
हे ईश्वर, ओम को ईश्वर से संबोधित किया जा रहा है। आ, तूने ये पृथ्वी बनाई, आकाश बनाया, स्वर्ग बनाया और हमारी आत्मा को रहने के लिए ये शरीर रूपी स्थान दिया। तत्सवितुर्वरेण्यम, हम तुझको अपनी आत्मा में धारण करते हैं, वर्ण करते हैं।
जी।
कैसे? जैसे एक राजकन्या राजपुरुष का वर्ण करती है, किसी एक के गले में जयमाला डालती है तो उसका पति वो हो जाता है कि मैं आत्मा से तेरा वर्ण करता हूं, हमेशा के लिए तुझे अपना बना रहा हूं।
हम्म।
भर्गो देवस्य धीमहि, मैं तेरे प्रकाश का, अविनाशी प्रकाश का ध्यान करता हूँ। धियो यो न प्रचोदयात, तू मेरी आत्मा को, बुद्धि को, जीवन को प्रकाशित कर। ये ईश्वर मंत्र है, ईश्वर के लिए है,
हम्म। मतलब कोई भी कर सकता है, इसमें कोई ऐसी मनाही नहीं।
सबके लिए है, सबके लिए।
अ, चलते चलते दो सवाल और करूंगा मैं आपसे।
हाँ जी।
जो संत समाज से जुड़े हुए लोग होते हैं, जो अध्यात्म से जुड़े हुए लोग होते हैं, उनके जो भोजन और पानी होता है वो बड़ा अलग होता है बाकी लोगों से।
हम्म।
तो आप क्या लेते हैं आहार में? आपकी दिनचर्या कैसी होती है?
हमारा तो प्रतिदिन उपवास रहता है मेरा, सुबह से शाम तक, सूर्योदय से सूर्यास्त तक। सुबह को सूर्योदय से दो चार मिनट पहले जो अल्पाहार है वो हम ले लेते हैं।
ये उपा-, उपवास जो होता है वो निर्जल होता है?
ये एक तीन तरह का है हमारे यहाँ।
हाँ।
एक तो निर्जल, जिसमें सुबह से शाम तक जल भी नहीं पीते।
ठीक है।
एक वो है जो बीच में पानी वगैरह पी लेते। तीसरा ये है कि उसमें दूध फल ये भी ले लेते हैं।
अच्छा, तो आप तीनों तरह का रहते हैं।
मेरा तो निर्जल रहता है, ज़्यादा तौर पे निर्जल ही रहता है।
अच्छा, आपका निर्जल रहता है। आपके यहाँ दिन भर पारब्रह्म की आराधना होती रहती है, तो जो आपके अनुयायी हैं, वो अपने दैनिक कार्य कैसे करते होंगे?
हर घंटे पे होते हैं। वो तो आप देखिए ना, आप ऑफिस में बैठे हैं, आप एक घंटे बाद जैसे बड़ी सुई बारह पे आई तो पीछे को आप दो मिनट के लिए आंख बंद कर दीजिए, इसमें कौन सी प्रॉब्लम है, कौन से काम खराब हो रहे हैं?
जी। हाँ। अच्छा, मतलब कोई उस तरह का कर्मकांड नहीं, मतलब
नहीं, कर्मकांड है वो एक प्रार्थना बोलते हैं और एक माला का जप होता है, उसमें केवल पाँच मिनट लगते हैं।
108 माला, 108 दाने की माला पे।
नहीं नहीं, एक सौ एक, एक सौ एक दाने की माला हमारी होती है सच्चे मोती की।
अच्छा, 101। अच्छा।
तो एक माला का जप उस समय होता है और मुश्किल से पाँच मिनट लगते हैं। तो इतनी देर में कौन सी गाड़ी छूटी जा रही है?
अच्छा, 108 और 101 क्या कॉन्सेप्ट है? अब तक तो लोग 108 ही मानते आ रहे थे।
नहीं, उसमें अलग अलग विधान है। जो मोक्ष मार्ग है वो एक सौ एक का है।
जी। अच्छा।
आदि काल में वो ईश्वर था, अंत में कुछ नहीं रहेगा, वो एक ही ईश्वर रहेगा, बीच में शून्य अंतराल है जिसमें आत्मा विचरण करती है।
और 108 का क्या कॉन्सेप्ट है?
एक सौ आठ का वो है कि सत्ताईस नक्षत्र हैं और इस तरह से नक्षत्रों से संबंधित वो है, ज्योतिष से।
अच्छा। ओके। तो जो आपके अनुयायी हैं, अ, वो कितनी बार आपके आश्रम पे इकट्ठा होते हैं? क्या कोई आयोजन इस तरह का होता है?
होते रहते हैं, होते रहते हैं।
अच्छा।
एक तो पाँच मई को होता है, जिस रात हमारी परलोक यात्रा हुई थी, मृत्युदेव यम हमें ले गए थे।
ठीक है। जी।
और हर रविवार को संगत ज़्यादा आती है और लाइव तो प्रतिदिन होता ही है दो बजे।
हम्म। हम्म।
बाहर भी कहीं हमारे प्रोग्राम होते हैं तो वो दोपहर दो बजे से ही प्रारंभ होते हैं।
अच्छा।
और ये सब आप नेट पे, यूट्यूब पे देख सकते हैं।
आपको मानने वालों की पूजा पद्धति किस तरीके से है? आपको मानने का मतलब कि जो अपने संस्था में आते हैं वो लोग किस आराधना की क्या विधि है उनकी?
बस वही शुरू में प्रार्थना करेंगे, हे परमेश्वर तू जमीन आसमान और रूहों का स्वामी है, कौन है जो तेरी बराबरी कर सके, ये प्रार्थना करेंगे।
हाँ। हम्म। हम्म।
बाद में एक माला का सिमरन करेंगे, मंत्र यही जपते हैं, खुला मंत्र एक तू सच्चा तेरा नाम सच्चा, हे पारब्रह्म परमेश्वर तू एक है, तू सच्चा है, तेरा नाम सच्चा है।
ठीक है। जी। जी।
बस ऐसे ही करते हैं।
तो ये आप उनको, अ, मतलब जैसे मंत्र आप कहते हैं लोग कि गुरु मंत्र देना, दीक्षा, तो दीक्षा देते हैं आप या ऐसे खुले मंच से कोई भी अ, दीक्षा दी जाती
दीक्षा, दीक्षा, हाँ हाँ हाँ, नहीं नहीं, दीक्षा दी जाती है उनको, थोड़ा प्रसाद दिया जाता है और तीन बार मंत्र बुलवाया जाता है, तो वो उनकी दीक्षा हो जाती है।
है? जी। आने वाले वक्त में आपका लक्ष्य क्या है? हिंदुस्तान को किस रूप में देखते हैं और, अ, किस मुहिम को लेकर के आप चल रहे हैं?
देखिए, हिंदुस्तान तो पूरे संसार का ताज है, देवताओं की भूमि है, और बाहर की ताकतें चाहती हैं कि इसको नष्ट कर दें, लेकिन ये ना कभी नष्ट हुआ है ना होगा। तो लेकिन हम लोगों को सचेत, सावधान और ईमानदारी से अपना जो काम ईश्वर ने हमें सौंपा है उसको करने की ज़रूरत है।
जी।
हम ऊपर उठेंगे तो हमारा देश ऊपर उठेगा।
इसी मुहिम को लेकर चल रहे हैं।
जी जी।
हिंदुस्तान की सबसे बड़ी खूबसूरती क्या है कि इस हिंदुस्तान में अलग-अलग तरीके से लोग इस हिंदुस्तान को खूबसूरत बनाने में अपना योगदान दे रहे हैं। संत समाज लोगों के जीवन को अच्छा बनाने में और उसके जीवन को आंतरिक और बाहरी उन्नति दिलाने के लिए वो मेहनत कर रहे हैं। इसके लिए तमाम लोग अलग-अलग संस्थाओं के थ्रू इस भारत को और बेहतर, लोगों की ज़िंदगी को और बेहतर बनाने की कोशिश कर रहे हैं। आज हमारे साथ बाबा फुलसन्दे वालों थे, जिनके जरिए हमने आपको बताया कि आखिर ये संस्था शुरू कैसे हुई और जो आज इनके लाखों अनुयायी हैं वो कैसे इनके पास जाते हैं, गुरु दक्षिणा कैसे लेते हैं, गुरु मंत्र कैसे लेते हैं और किस तरीके से फिर वो आगे अपनी साधना करते हैं। अगर आपके, आपको इनके आश्रम जाना है तो आप सोशल मीडिया पे कहीं भी टाइप करेंगे बाबा जी का नाम या फिर एक तू सच्चा तेरा नाम सच्चा, तो आपको बहुत कुछ देखने, सुनने और पढ़ने के लिए मिल जाएगा। मिलते हैं अगले एपिसोड में फिर एक नई शख्सियत के साथ और बताते हैं आपको कुछ नई चीजें।